नमस्कार दोस्तों, आज का जो चार्ट है वो है दो सितंबर का चार्ट और इस चार्ट पे हम सीखेंगे किस तरीके से दोस्तों चार्ट को हम पढ़ते हैं और एक एक कैंडल को किस तरीके से रीड किया जाता है। और दोस्तों आपको डेली बेस पे हम पर डे चार्ट बाय चार्ट को दोस्तों रीड करना सिखाते हैं, तो चैनल को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे सबसे पहले हम दोस्तों पहली कैंडल को देखते हैं। जब भी हम पहली कैंडल देख देखते हैं दोस्तों, पहली कैंडल अगर ग्रीन है और रेड है, तो अगर दोस्तों कैंडल रेड बन रही है और इतनी बिग बार में कैंडल बन रही है तो दोस्तों ये ऑफिशियली दोस्तों एक बियरिश कैंडल होगी। अब ये बियरिश कैंडल क्यों है, इसके पीछे क्या रीज़न है, उसको हम दोस्तों समझते हैं। trading में दो रूल आप याद कर लीजिए। अगर दोस्तों एक कैंडल का हाई होता है, एक कैंडल का लो होता है, जैसे कि इस कैंडल का ये लो है। अगर दोस्तों जो कैंडल ओपन हो रही है और क्लोज कहाँ पे हो रही है, ये दो मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट होते हैं कि कैंडल का ओपन को देखना और उसका क्लोजिंग को देखना। अगर दोस्तों क्लोजिंग लो के पास में हो रही है तो दोस्तों वो बियरिश कैंडल होती है, और अगर क्लोजिंग हाई के पास में हो रही है तो दोस्तों वो एक बुलिश कैंडल होती है। ये दोस्तों रूल आपको हमेशा याद रखना, रट लीजिए इस रूल को। जैसा कि हम एक ग्रीन कैंडल को लेके देखते हैं, जैसे कि ये ग्रीन कैंडल है एक, जिसकी ओपनिंग ग्रीन कैंडल हमेशा दोस्तों ओपन नीचे से होती है और क्लोज ऊपर की होती है, ऊपर की तरफ होती है। जैसे कोई भी ग्रीन कैंडल बनती है तो उसकी क्लोजिंग दोस्तों नीचे से, ओपनिंग नीचे से होगी, क्लोजिंग ऊपर की तरफ हो गई। वहीं पे दोस्तों अगर बियरिश कैंडल बनती है उसकी ओपनिंग ऊपर से होती है, क्लोजिंग नीचे की ओर होती है, ठीक है ना। I hope आपको समझ में आ गई। तो ये ग्रीन कैंडल है, ग्रीन कैंडल का मतलब है ये आ, इसका लो है और ये दोस्तों इसका हाई है। इसकी ओपनिंग यहाँ से हुई है, क्लोजिंग यहाँ पे हुई है। जब क्लोजिंग के पास जो क्लोजिंग होती है, क्लोजिंग अगर हाई के पास में हो रही है तो समझ लीजिए कि वो एक बुलिश कैंडल है, ठीक है ना। I hope आपको पता समझ में आ गया होगा कि अगर क्लोजिंग दोस्तों हाई के पास में हो रही है तो दोस्तों ये ये हाई है ना ग्रीन कैंडल का, तो हाई के पास में इसकी क्लोजिंग है तो ये बुलिश कैंडल है। अगर ये रेड कैंडल तो ओपनिंग दोस्तों यहाँ से हुई है, ओपनिंग क्लोजिंग दोस्तों यहाँ पे दी है, ये लो पॉइंट है और दोस्तों ये हाई पॉइंट है, और इसकी क्लोजिंग कहाँ पे है, लो के पास में, तो ये एक बियरिश कैंडल है। सबसे पहले हम क्या करेंगे उसको हम सब समझते हैं कि जो हमारी पहली कैंडल होती है उसको दोस्तों हम मार्क करते हैं। जैसे पहली कैंडल का हाई को दोस्तों मार्क कर दीजिए चार्ट पे। जब भी आप trading स्टार्ट करते हैं और पहली पहली कैंडल के दोस्तों क्लोजिंग को मार्क कर लीजिए।
जिससे आपको क्या पता चल जाता है कि ये दोस्तों ये ये एक रेंज आपको पता चल जाती है। अगर मार्केट यहाँ से ऊपर जाता तो चांसेस होते हैं कि मार्केट यहाँ से इस दोस्तों लाइन को, ये रेजिस्टेंस लाइन हो सकती है, और ये भी दोस्तों आपको अगर मार्केट इसके नीचे काम कर रहा है तो दोस्तों ये रेजिस्टेंस वन हो सकता है और इसको आप टू मान सकते हैं। तो जब मार्केट दोस्तों इस लाइन को क्रॉस करके ऊपर की तरफ चलना स्टार्ट हो जाए तो समझ लीजिए कि मार्केट के चांसेस होते हैं कि यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा, क्योंकि उसने जो पहली कैंडल थी उसके रेंज को दोस्तों ब्रेक कर दिया है। वहीं पे अगर ये दोस्तों ये मार्केट इसके नीचे है तो अभी ये एक रेजिस्टेंस बनकर ना काम कर रहा है, तो मार्केट बार बार यहाँ पे आ रहा, नीचे की तरफ आ रहा, फिर यहाँ पे आ रहा, नीचे की तरफ आ रहा है, इस तरीके से काम कर रहा है। और दोस्तों यहाँ पर आप इसको रजिस्ट इसको सपोर्ट मान सकते हैं। सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोस्तों आपको ओ आई की ओ आई डाटा की मदद से भी दोस्तों आपको ईजिली पता चल जाते हैं। तो क्योंकि मार्केट बार बार इस जगह से टकराने के बाद ऊपर की तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है ना। इस तरीके से दोस्तों हम चार्ट को एक तरीके से मैपिंग करते हैं चार्ट पे। जब तक हम चार्ट को चारों तरफ से घेर नहीं लेते तब तक चार्ट हमारे समझ में नहीं आता, चार्ट हमारे दिमाग से बाहर रहता है। तो आपको पता चलेगा कि हमारी पहली कैंडल पे दोस्तों हमने यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करी और इसकी दोस्तों क्लोजिंग पे हमने एक लाइन ड्रॉ करी। अगर ये ग्रीन ग्रीन कैंडल होती तो दोस्तों इसकी क्लोजिंग ऊपर होती है, लो और हाई तो ऊपर ही होता, लो नीचे की तरफ होता और इसकी ओपनिंग नीचे होती। तो ये दोस्तों अभी मार्केट पूरा मार्केट जो है ना वो नीचे है, तो ये दोस्तों रेजिस्टेंस वन हो गया और रेजिस्टेंस इसको टू मान सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों हम trading करते हैं। और trading में सबसे ज़रूरी होता है कि कब पॉइंट में किस पॉइंट में दोस्तों मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। तो मार्केट इस जगह से टकराने के बाद नीचे आ रहा था, तो अब हमारे दिमाग में सबसे पहले दोस्तों मार्केट यहाँ पर उलझा हुआ है इस तरीके से। तो अब हम trading कहाँ पे लेंगे? trading अगर हम यहाँ पे ट्रेड लेते तो हमें यही नहीं पता चलता कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा। लेकिन जब मार्केट धीमे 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 यहाँ पे आ गया, इस जगह पे आ गया, तो यहाँ पर चांसेस होते हैं कि मार्केट में कुछ बदलाव होंगे, क्योंकि ये दोस्तों आपका एक तरीके से रेजिस्टेंस लेवल है। तो रेजिस्टेंस लेवल पे बदलाव क्या हो सकते हैं उसको दोस्तों समझिए कि मार्केट जब भी रेजिस्टेंस लेवल पे आता है तो या तो उसको ब्रेक करके ऊपर की तरफ निकल जाएगा, या मार्केट के चांसेस होते हैं कि रिवर्सल मार्केट हो जाए, यहाँ से रिवर्स हो जाए, ठीक है ना। तो यहाँ से मार्केट जब रिवर्स होने के चांसेस हैं तो मार्केट क्या इंडिकेटर देगा उसको समझ समझिए कि अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स होने के चांसेस हैं तो दे, आप देख रहे हैं कि ये आप यहाँ से समझिए मार्केट को, इस जगह से समझिए, ये एक रेड कैंडल बनी हुई है, ये ये वाली, ठीक है ना। ये जो रेड कैंडल है ये मार्केट में दिखा रही है कि मार्केट अभी भी बायर्स के हाथ में आया है। अब आप बोलेंगे बायर्स के हाथ में कैसे आया है। यहाँ पर आपने देखा पिछले में दोस्तों सेलिंग चली आ रही थी, बट दोस्तों यहाँ से क्या हुआ, बायर्स ने थोड़ी फाइट करना स्टार्ट कर दिया। तो ये जो दोनों कैंडल नज़र आ रही है इसमें दोस्तों बायर्स फाइट कर रहे हैं, लेकिन इसकी जो क्लोजिंग है दोस्तों वो अभी भी लो के पास में है। तो ये दोस्तों बियरिश कैंडल मानी जाएंगी। दोनों कैंडल कौन सी हैं, छोटी छोटी कैंडल है जो बियरिश कैंडल है। अब इसके बाद ये कैंडल जो आई है, ये candle red candle sorry green candle है, इसकी ओपनिंग नीचे से हुई है, क्लोजिंग ऊपर की तरफ हुई है। तो और इसका जो हाई है, हाई के पास में दोस्तों इसकी क्लोजिंग हो रही है, यानी कि यहाँ पर बायर्स पूर्णतः कंट्रोल कर चुके हैं। बट मार्केट इतने सेलर्स अभी भी दोस्तों मार्केट में हावी है, ये कभी भी टेक ऑफ कर सकते हैं इस चीज़ को, अभी भी बायर्स बायर्स को ये सेलर्स से मात दे सकते हैं। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, थोड़े बहुत सेलर्स आए हैं, लेकिन इसकी जो क्लोजिंग है वो अभी भी दोस्तों हाई के पास में कैंडल रेड है। इसका एरिया को मैप करके आप देखेंगे तब आपकी समझ में आएगा। तो इसकी अभी भी दोस्तों यानी कि अभी भी जो क्लोजिंग है दोस्तों वो हाई के पास में, तो ये भी एक बेरिश कैंडल है। उसके बाद जो नेक्स्ट कैंडल आपकी बनी हुई है ये वाली, तो ये भी कैंडल दोस्तों एक बियरिश बियरिश कैंडल है। उसके बाद एक कैंडल बनी है रेड। इस कैंडल की दोस्तों जो क्लोजिंग है वो पूर्णतः दोस्तों लो के पास में है। तो ये पूर्णतः सेलर्स यहाँ पे आए, जितनी भी पोजीशन थी वहाँ पे दोस्तों एक झटका देने के लिए आए, डराने के लिए। उसके बाद मार्केट में फिर से बायर्स का कंट्रोल पूर्ण रूप से दोस्तों आ चुका है। यहाँ पे जैसे ही मार्केट में बायर्स का कंट्रोल आया इस कैंडल से, और ये हमारी एक मारूबुजू कैंडल होती है उसका पैटर्न होता है, और यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ गया। जैसे मार्केट ऊपर की तरफ गया, छोटा मोटा दोस्तों प्रॉफिट लोगों का हुआ यहाँ पे। उसके बाद क्या होता है कि मार्केट एकदम से धड़ल्ले से दूसरी कैंडल बनाता, वो बनाता दोस्तों, क्योंकि अब यहाँ पर गिरने का रीज़न समझिए। इस पे गिरने का रीज़न ये होता है कि ये दोस्तों लोगों ने मार्क कर रखा है एक रेजिस्टेंस लेवल। तो रेजिस्टेंस पर जो छोटे ट्रेडर होते हैं तो उन लोग बुक के क्या करते हैं, उन लोगों को ये लगता है कि यहाँ से मार्केट कुछ डिसीजन ना लेकर रिवर्स हो जाएगा। और वहाँ पे ये जो कैंडल पे दोस्तों बहुत सारे लोगों ने अपनी पोजीशन को कट किया होगा, छोटा प्रॉफिट कमा के दोस्तों लोगों ने यहाँ पर अपना पैसा निकालना स्टार्ट किया होगा। उसके कारण दोस्तों मार्केट में सेलर्स हावी हो गए और मार्केट धड़ल्ले से नीचे गिरा, ठीक है ना। अब आप एंट्री किस तरीके से ले सकते थे, जैसे ये कैंडल बनी, रेड कैंडल है, इसकी क्लोजिंग नीचे है तो लो लो के पास में तो बियरिश कैंडल है, उसके बाद फिर से एक बियरिश कैंडल बन रही है। तो दोस्तों आपको पता होनी चाहिए। और जो आगे वाली ग्रीन कैंडल है दोस्तों ये इससे छोटी हो गई, इस एरिया से पूरे से छोटी हो, हो गई, यानी यहाँ पर सेलर्स दोस्तों कंट्रोल कर चुके हैं बाजार को।
बाकी ये तीन कैंडल में अभी भी एरिया के माध्यम से देखें तो अभी भी दोस्तों यहाँ पर बायर्स की क्षमता ज़्यादा थी, चाहते तो घेर सकते थे यहाँ पे मार्केट में, लेकिन उन्होंने क्या किया, अपना प्रॉफिट लेके यहाँ से ये ये लोग निकल चुके थे। तो जैसे ही मार्केट इस जगह पे आया, इस जगह पे मार्केट टोटली दोस्तों सेलर्स के कंट्रोल में हो चुका था। और यहाँ पर अगर दोस्तों कोई भी पोजीशन बनाता इस जगह पे तो मार्केट नीचे तक इतना प्रॉफिट ले सकता था, कम से कम साठ से अस्सी पॉइंटों का दोस्तों यहाँ पर आपको अच्छा खासा दोस्तों प्रॉफिट देखने के लिए मिलता। तो जो स्कैल्पिंग trading करते हैं दोस्तों उनको दोस्तों इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता था। उसके बाद मार्केट एक रेंज में फंसा हुआ रहा, पूरे दिन एक रेंज में फंसा हुआ हुआ रहा। फिर अचानक से मार्केट ने इसी रेंज को ब्रेक करते हुए मार्केट ने एक छलांग मारी और मार्केट ऊपर की तरफ, और यहाँ पर इसने दोस्तों इस लेवल को भी ब्रेक करते हुए मार्केट ऊपर की तरफ गया और इस कैंडल का जो लेवल था उसको दोस्तों मार्केट ने टच करते ही मार्केट नीचे की तरफ आना स्टार्ट हो गया, यानी कि रेजिस्टेंस टू तक मार्केट ने टच किया। इस तरीके से हमने कैंडल को दोस्तों पढ़ना होता है। कैंडल चार्ट को दोस्तों हम रेगुलरली जब पढ़ते हैं तो हमें चार्ट में बहुत सारी चीज़ें नज़र आती हैं, उसके बाद ही दोस्तों चार्ट को हम ईजिली समझ पाते हैं। तो मैंने आपको एक पहला नियम बताया कि दोस्तों अगर किसी भी ये एक कैंडल है, ये ओपन यहाँ से हो रही है और क्लोज यहाँ हो रही है, ये हाई पॉइंट है, ये लो पॉइंट है। अगर कोई भी कैंडल दोस्तों क्लोज अगर हाई के पास में हो रही है तो दोस्तों वो होती है बुल कैंडल, वो होती है बुल कैंडल। इसी तरीके से हमारी दूसरी कैंडल होती है, एक कोई भी कैंडल बनी हुई है इस तरीके से, ठीक है ना, इसका लो पॉइंट ये है, हाई पॉइंट ये है, इसकी ओपनिंग ये है, क्लोजिंग ये है। जो कैंडल क्लोजिंग अगर लो के पास में हो रही है तो वो कैंडल होती है बियरिश। बाकी कलर पे मत जाइए, कलर डिफेक्ट कोई भी नहीं रहता। और इस चीज़ को दोस्तों रूल को पढ़ लीजिए, आपको आसानी से मार्केट ट्रैक करने में आसानी हो जाएगी। अब हम देखते हैं कि यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ क्यों गया, इसके पीछे का रीज़न क्या है, इसके पीछे का साइकोलॉजी क्या थी, यहाँ से मार्केट ऊपर क्यों गया, उसको समझिए। तो एक बार मैं इसको डिलीट करता हूँ, उसके बाद हम बात करेंगे। जैसे कि मार्केट में यहाँ पे हमने देखा कि यहाँ पे सेलर्स थे, उसके बाद यहाँ पर एक हैमर पैटर्न बनता हुआ नज़र आया और हैमर पैटर्न में हमने देखा कि इसकी ओपनिंग यहाँ पे हुई ग्रीन कैंडल में और क्लोजिंग ऊपर, तो यानी कि टोटली यहाँ पे बायर्स हैं। बायर्स होने के बाद फिर से मार्केट में यहाँ पर सेलर्स कम है लेकिन यहाँ पर रुतबा बायर्स का ज़्यादा है। फिर भी यहाँ पर सेलर्स और बायर्स की दोनों की क्षमता बराबर है। फिर से यहाँ पर बायर्स ज़्यादा आए, ठीक है ना, फिर से यहाँ पे बायर्स ज़्यादा आए, फिर से यहाँ पे बायर्स ज़्यादा थे, फिर से यहाँ पे बायर्स ज़्यादा थे। यानी मार्केट बार बार कह रहा था कि यहाँ से मैं ऊपर जाऊँगा, यहाँ से मैं ऊपर जाऊँगा, यहाँ से मैं ऊपर जाऊँगा। मार्केट धड़ल्ले से एक कैंडल बनाता ऊपर चढ़ गया, ठीक है ना। उसके बाद फिर से एक ग्रीन कैंडल बनी, ऊपर गया। अब दोस्तों इस कैंडल यहाँ तक, यहाँ से लेके लोगों को पता चला, यहाँ पर उन्होंने पोजीशन बना के ऊपर मार्केट को लेके गए। जो बायर्स लोग थे उनको अच्छा खासा दोस्तों मूवमेंट देखने के लिए मिला। उन्होंने यहाँ पर सौ से डेढ़ सौ पॉइंटों को दोस्तों कवर किया। सौ डेढ़ सौ पॉइंटों को कवर करने के बाद जब मार्केट यहाँ तक पहुँच गया है तो अब क्या आपको लगता है वो वहाँ पे मार्केट में बैठे रहेंगे? नहीं बैठेंगे ना। तो उन्होंने उन लोगों ने क्या किया, यहाँ से कटाकट अपना प्रॉफिट दोस्तों बुकिंग करना स्टार्ट हुआ। जैसे ही दोस्तों वहाँ से पोजीशन एग्जिट होना स्टार्ट हुई तो मार्केट धीमे धीमे फिर फिसलना स्टार्ट होगा। मार्केट नीचे की तरफ दोस्तों अपना समय व्यतीत करता नीचे उतरना स्टार्ट हो गया। अब हम बात करते हैं कुछ चीज़ों पे दोस्तों, हम डीप तरीके से बात करेंगे क्योंकि हमारी वीडियो बड़ी हो सकती है, लेकिन हम आपको समझाने की पूरी कोशिश करते हैं। पूरा एक दिन का चार्ट है ये, और एक दिन के चार्ट में आपको कितनी ट्रेड नज़र आ रही है उसको दोस्तों एक बार आइडेंटिफाई करिए। जैसे कि पहली कैंडल है, पहली कैंडल पर कोई भी ट्रेड नहीं लेगा, कोई भी नया बंदा रहेगा वो दोस्तों ट्रेड नहीं लेगा, मेरी बात मान लीजिए, क्योंकि भागती हुई ट्रेन में कभी भी चढ़ा नहीं जाता। और ये मार्केट जो है ना दोस्तों काफ़ी वॉलेंट्री होता है इस टाइम पे, तो इसमें चढ़ोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। इसीलिए मैंने आपको बताया इसको एक रेजिस्टेंस मान लीजिए, इसको दोस्तों सपोर्ट मान के इसको चल दे चल दे। जब मार्केट यहाँ पर आए आपकी पहली ट्रेड बनती है यहाँ पे इस जगह पे, ये एक रजिस्ट सब रेजिस्टेंस लेवल था, यहाँ से मार्केट गिरने वाला था, इस सबको पता था, लोगों ने प्रॉफिट किया भी यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है ना। उसके बाद मार्केट रेंज में फंसा, पहली ट्रेड थी ये, यहाँ कोई ट्रेड नहीं बन रही थी। उसके बाद मार्केट में थोड़ा प्रेडिक्शन करते तो यहाँ से पता चलता कि यहाँ पर बड़ी बड़ी बिग दिखाई दे रही है और बड़ी बड़ी बिग दिखाई दे रही है। सारी कैंडल दोस्तों बुल हो चुकी थी यहाँ पर, और बुल होने के बाद कंट्रोल पूरा बायर्स के हाथ में था। जब बायर्स के हाथ में कंट्रोल था तो थोड़े कोई ना कोई तो बड़ा प्लेयर आता, मार्केट को ऊपर की तरफ लेके जाता। तो अगर आप यहाँ पे पोजीशन बनाते तो आपको भी प्रॉफिट करने का मौका मिलता। उसके बाद यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग मार्केट नीचे की तरफ, ठीक है ना। इस तरीके से हमने जब आपको समझाया तो पहली ट्रेड, दूसरी ट्रेड, मार्केट में कभी भी जब trading करते हो तो दोस्तों मल्टीपल ट्रेड मत लिया करिए। मल्टीपल ट्रेड का मतलब ये है कि आपको यहाँ से मार्केट ऊपर थोड़ा सा गया तो यहाँ पे आपने ट्रेड बना ली, फिर मार्केट यहाँ से नीचे उतरने लगा, फिर यहाँ पे आपने ट्रेड बना ली, फिर यहाँ से ऊपर की तरफ गया, यहाँ पे ट्रेड बना ली, फिर यहाँ से नीचे आया, यहाँ पर बना ली। तो एक दो तीन फिर चार पाँच, यानी पाँच आपने ट्रेड मल्टीपल ले ली तो आपको हो जाएगा ओवर trading. क्या हो गया दोस्तों, ओवर trading कर रहे हो आप। और ओवर trading का मतलब है टोटली दोस्तों आपका पैसे को डुबाना, यानी कि लॉस करवाना। I hope आपको समझ में आ चुका होगा। Don't do over trading please, इसको स्टॉप कर दीजिए, ओवर trading करना बंद कर दीजिए। केवल आप एक महीने के लिए trading कर रहे हो तो एक महीने पर डे, एक पर डे दोस्तों एक ट्रेड लीजिए, लेकिन ऐसी ट्रेड लीजिए जिसमें आपको प्रॉफिट हो, लॉस होने के चांसेस केवल बीस परसेंट हो, प्रॉफिट होने के चांसेस अस्सी परसेंट हो। और वो आप सीख पाएंगे केवल टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू, और जो कि हम आपको दोस्तों पर डे चार्ट को रीड करके सिखा रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।